तो हेलो हाय एवरीवन, वेलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं पहुंच चुका हूं जरुआ पशु मंडी, जो कि ये मंडी साप्ताहिक मंडी है, प्रति एक रविवार को ये मंडी लगती है। तो आज इस मंडी से डिटेल जानेंगे। काफ़ी शानदार भीड़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे गाय सेल और परचेस करने के लिए लोग आते हैं। तो बढ़ते हैं गाय की तरफ और जानते हैं एक एक करके सारी गाय का डिटेल। काफ़ी शानदार शानदार गाय आज के मंडी में देखने को मिल रहा है। तो पहली यहाँ पे जो कि एक ही लाइन में तीन गाय देखने को मिल रहा है, एक ही ऑनर की। तो एक एक करके तीनों गाय की डिटेल देना चाहूँगा। पहली गाय ये आप देख पा रहे हैं, इस गाय की डिटेल जो कि चार दांत में इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। बीस लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। चौरासी हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है। बच्चा मेल है इनके साथ में। और जस्ट बगल में एक और गाय देखने को मिल रहा है, जो कि एक ही ऑनर की तीन गाय जैसे कि जैसा कि मैंने बतलाया। और बच्चा भी आगे की तरफ देखने को मिल रहा होगा आपको। काफ़ी बेहतरीन तरीके का गाय देखने को मिल रहा है आपको। और ब्रीड में से Hf Bered में से ये सब गाय आप देख पा रहे हैं। एच एफ का काफ़ी अच्छा परसेंटेज सारी गाय में देखने को मिल रहा है। और ये दूसरी गाय जो कि आप देख पा रहे हैं बीच में, इस गाय की डिटेल जो कि दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। इक्कीस लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। डिमांड की बात करें तो इक्यासी हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है इस गाय का। ये आप अडर की बनावट पीछे साइड से देख पा रहे हैं, काफ़ी शानदार अडर की ये भी गाय देखने को मिल रहा है। और सारी जो कि Hf Bered में से अच्छा परसेंटेज में से गाय देखने को मिल रहा है आपको स्कैन के ऊपर। तो इस टाइप की गाय काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन और भी आगे देखने को मिलेगा। तो वीडियो को आखिरी तक देखें। एक और गाय जस्ट बगल में, जो कि ये गाय आप देख पा रहे हैं, थोड़ा मैं घूम के मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। चार दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। डिमांड की बात करें तो छियासठ हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है। और बच्चा मेल है, एक ही ऑनर की तीन गाय आपने देखा। और दाम में कम बेस हो जाएगा, जो कि फिक्स प्राइस नहीं है, मंडी का फिक्स प्राइस नहीं होता। तो बढ़ते हैं एक और गाय की तरफ। एक और गाय यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो एक और गाय जो कि काफ़ी शानदार ये भी गाय देखने को मिल रहा है। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। अठारह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। एक बार मैं थोड़ा घूम के आपको मैं दिखलाना चाहूँगा। डिमांड की बात करें तो उनहत्तर हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। और बच्चा फीमेल है, बच्चा को भी आप देख पा रहे हैं, जो कि आगे की तरफ बच्चा दे बैठा हुआ देखने को मिल रहा है आपको। ये भी गाय काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहा है। इस टाइप की गाय और भी आगे देखने को मिलेगा। तो वीडियो को आखिरी तक देखें। उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन को दबा ले, ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके। तो ये आप देख पा रहे हैं, एक बार बाहर निकाल के ऑनर इस गाय को दिखलाना चाहेंगे। तो ये आप देख पा रहे हैं, बाहर की तरफ भी इस गाय को निकाल दिया गया है। और बच्चा को भी एक बार मैं फिर से आपको दिखलाना चाहूँगा। यहाँ पे बच्चा भी आप देख पा रहे हैं, बच्चा फीमेल है। और बढ़ते एक और गाय की तरफ, एक और गाय यहाँ पे काफ़ी शानदार ये भी गाय देखने को मिल रहा है। छः दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। अठारह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। और ये एक ही ऑनर की यहाँ पे चार पांच गाय देखने को मिल रहा है। तो एक एक करके सारी गाय का डिटेल जानेंगे। पहले इस गाय का डिटेल जो कि अठारह लीटर दोनों टाइम का दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है ऑनर द्वारा।
सत्तर हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है और ये अडर की बनावट पीछे साइड से काफ़ी शानदार आप देख पा रहे हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से सारे गाय का सेवा किया जा रहा है यहाँ पे ऑनर द्वारा। ये आप देख पा रहे हैं, एक ही ऑनर की चार पांच गाय यहाँ पे देखने को मिल रहा है और जो कि सत्तर हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है इस गाय का और बच्चा मेल है इनके साथ में। दाम में कम बेस हो जाएगा, फिक्स प्राइस नहीं होता मंडी का, जैसा कि मैंने पहले भी बतलाया। तो बढ़ेंगे दूसरी गाय की तरफ, जस्ट बगल में एक और गाय देखने को मिल रहा है, तो उस गाय का भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। और ये साइड जो कि आगे मैं आपको इस साइड का भी सारी गाय का डिटेल देना चाहूँगा। तो बढ़ेंगे दूसरी साइड और ये साइड आप देख पा रहे हैं, इस गाय की भी डिटेल जो कि चार दांत में इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। बीस लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है दोनों टाइम का। एक बार मैं थोड़ा करीब से मैं आपको थोड़ा दिखलाना चाह रहा हूँ, दोनों टाइम का बीस लीटर। अडर की बनावट पीछे साइड से मैं थोड़ा आपको और भी दिखलाना चाहूँगा। डिमांड की बात करें तो तिरासी हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। और ये आप देख पा रहे हैं अडर की बनावट, पहले जो कि आपने पहली गाय देखा आगे की तरफ गाय आप देख पा रहे हैं जस्ट बगल में, और ये दूसरी गाय आप देख पा रहे हैं। तिरासी हज़ार रुपये डिमांड रखा गया। बच्चा फीमेल है इनके साथ में, ये भी प्लस पॉइंट है। दांत में जो कि चार दांत में ये गाय देखने को मिला, काफ़ी बेहतरीन गाय। डेयरी फार्मर भाई लोगों के लिए इस टाइप की गाय काफ़ी बेहतरीन मानी जाती है। तो डेयरी फार्मर भाई लोगों के लिए काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन टॉप क्वालिटी की गाय मंडी में काफ़ी आसानी से अवेलेबल हो जाती है। तो ये दूसरी साइड से भी आप देख पा रहे हैं, बच्चा भी जो कि आगे की तरफ दे बैठा हुआ देखने को मिल रहा होगा। काफ़ी सट के काफ़ी एक दूसरे में करीब करीब में गाय होती है। तो बढ़ते एक और गाय की तरफ, एक और गाय यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि इस गाय की भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई गई है, इक्कीस लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है दोनों टाइम का। और ये आप देख पा रहे हैं, ये भी गाय काफ़ी शानदार देखने को मिल रहा है ब्लैक में से। एक बार मैं आर्डर की बनावट दिखलाना मैं दिखलाने का कोशिश कर रहा हूँ। गाय जो कि दूसरी तरफ घूम चुकी है, इस वजह से थोड़ा कवर करने में, वीडियो कवर करने में थोड़ा मुश्किल हो रहा है। ये पीछे साइड से आप देख पा रहे हैं, तो ये आपने देखा पचहत्तर हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है इस गाय का। और बच्चा मेल है, बच्चा जो कि आगे की तरफ बैठा हुआ आपको दिख रहा होगा थोड़ा, तो ये आप देख पा रहे हैं। तो इस टाइप की गाय काफ़ी आसानी से मंडी में अवेलेबल हो जा-, हो जाती है। डेयरी फार्मर भाई काफ़ी आसानी से इस मंडी में काफ़ी कम प्राइस में से आपको इस मंडी में गाय मिल जाएगी, दाम में कम बेस हो जाता है। तो बढ़ते एक और गाय की तरफ, एक और गाय यहाँ पे जो कि काफ़ी शानदार गाय ये भी देखने को मिल रहा है। मात्र चार दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई गई है और दूसरी बयान की ये गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। अडर की बनावट पीछे साइड से आप देख पा रहे हैं, काफ़ी शानदार अडर की गाय आप देख पा रहे हैं। अठारह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है दोनों टाइम का। एक बार मैं आपको घूम के थोड़ा दिखलाना चाहूँगा। डिमांड की बात करें तो छिहत्तर हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है इस गाय का।
और बच्चा मेल है इनके साथ में। तो ये आप देख पा रहे हैं दूसरी साइड से भी थोड़ा एक दूसरे में काफ़ी करीब में गाय बंदी होती है, इस वजह से थोड़ा वीडियो कवर करना मुश्किल होता है। तो ये आपने देखा। तो बढ़ेंगे एक और गाय की तरफ, एक और गाय यहाँ पे जो कि काफ़ी बेहतरीन और मात्र चार दांत में से गाय देखने को मिल रहा है। तो इस गाय की भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। जैसा कि स्कैन के ऊपर आप देख पा रहे हैं, मात्र चार दांत में से फर्स्ट इलेक्ट्रिशियन की गाय ये आप देख पा रहे हैं, जो कि फर्स्ट बार ये गाय ब्याई है। ये आपने देखा, सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है ऑनर द्वारा। ये आप देख पा रहे हैं, ऑनर थोड़ा घुमा के आपको दिखलाना चाहेंगे। ये आप देख पा रहे हैं, सोलह लीटर दोनों टाइम का दूध बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो अड़सठ हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है और बच्चा फीमेल है इनके साथ में। ये पीछे साइड से भी आप अडर की बनावट देख पा रहे हैं, काफ़ी शानदार ये भी गाय। डेयरी फार्मर भाई लोगों के लिए इस टाइप की गाय काफ़ी बेहतरीन मानी जाती है और टॉप क्वालिटी की गाय आज के मंडी में देखने को मिल रहा है। एक वीडियो में जो कि सारी गाय का डिटेल देना मुमकिन नहीं है, तो मैं कोशिश करूंगा कि पार्ट टू में मैं आपको कुछ और गाय का डिटेल देने का कोशिश करूंगा और कितने में गाय सेल हो रही है इसकी भी डिटेल पार्ट टू में मैं देने का कोशिश करूंगा। तो ये आपने देखा, बढ़ेंगे एक और गाय की तरफ, बच्चा फीमेल है इनका, तो बढ़ेंगे एक और गाय की तरफ। एक और गाय यहाँ पे काफ़ी शानदार गाय ये भी देखने को मिला, मात्र चार दांत में से इस गाय की भी डिटेल बतलाई गई। अडर की बनावट मैं आपको दिखलाना चाहूँगा, जो कि पहले आपने जो गाय देखा उन्हीं ऑनर का यहाँ पे भी दो गाय आप देख पा रहे हैं। पहले आप जो कि लेफ्ट साइड का सारी गाय को देखा, अभी राइट साइड में ये गाय आपको देखने को मिला है। मात्र चार दांत में से 22 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है। ये अडर की बनावट आप देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छा टॉप जिसे कहते हैं टॉप क्वालिटी में से ये गाय आप देख पा रहे हैं। एच एफ में का काफ़ी अच्छा परसेंटेज वाली गाय ये आप देख पा रहे हैं। 22 लीटर दोनों टाइम का दूध की कैपेसिटी। डिमांड की बात करें तो नाइन्टी थाउजेंड यानी कि नब्बे हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है और बच्चा भी फीमेल है, ये भी प्लस पॉइंट है। तो ये दूसरी साइड से भी आप देख पा रहे हैं, काफ़ी शानदार गाय। तो बढ़ेंगे एक और गाय की तरफ, एक और गाय जो कि जस्ट बगल में भाई जो कि सर सफाई में अपने गाय को ध्यान दे रहे हैं। तो इस गाय की भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। दूसरी साइड से मैं आपको थोड़ा दिखलाना चाह रहा हूँ और एक ही साथ में जो कि दो गाय यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो दोनों का मैं डिटेल देना चाहूँगा। ये गाय की डिटेल जाने तो चार दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। डिमांड की बात करें तो चौरासी हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। ये अडर की बनावट पीछे साइड से आप देख पा रहे हैं, जो कि एट्टी फोर थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। दूध की कैपेसिटी की बात करें तो 18 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है दोनों टाइम का और काफ़ी बेहतरीन टॉप में से ये भी गाय देखने को मिल रहा है। अच्छा परसेंटेज वाली गाय एच एफ में से दोनों टाइम का 18 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है। बच्चा मेल है इनके साथ में और जस्ट बगल में एक और गाय देखने को मिल रहा है, ये गाय आप देख पा रहे हैं।
तो इस गाय की भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। छः दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई गई है। सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है और बच्चा जो कि फीमेल है इनके साथ में पैंसठ हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है और दाम में कम बेस हो जाएगा, जो कि फिक्स प्राइस नहीं होता मंडी का। तो इस टाइप की गाय काफ़ी आसानी से मंडी में अवेलेबल हो जाती है। और भी कुछ गाय का जो कि बाहर की तरफ, ये आपने सेट के अंदर का गाय का डिटेल जाना, बाहर की तरफ का जो कि मैं कोशिश करूँगा कि पार्ट टू में मैं कवर करके मैं आप सभी को अपडेट दूँ कि बाहर की तरफ किस किस टाइप की गाय अवेलेबल हो जाती है। काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन गाय इस मंडी में अवेलेबल हो जाती है। तो पार्ट टू में आपको और भी गाय का डिटेल देने का कोशिश करूंगा और क्या रेट में गाय सेल हो रही है तो उसका भी मैं डिटेल देना चाहूँगा।